सिखों के दसवें गुरु गोबिंद सिंह जी का प्रकाश पर्व आ रहा है। गुरु जी का जन्म 22 दिसंबर 1666 को पटना साहिब बिहार में हुआ था। 1699 में गुरु गोबिंद सिंह जी ने खालसा पंथ की स्थापना की थी। आज हम आपको गुरु गोबिंद सिंह जी द्वारा बताए गए बावन हुक्मों के बारे में बताएंगे। हुक्म का मतलब होता है उपदेश, जिन्हें हर मनुष्य को अपने जीवन में अपनाने चाहिए। बावन हुक्म इस प्रकार हैं। किरत धर्म की करनी, दसवंद देना मतलब अपनी कमाई का दसवां हिस्सा दान करना। गुरबाणी कंठ करनी मतलब गुरबाणी को याद करना। अमृत वेले जागना यानी कि सुबह सूरज निकलने से पहले उठना। सिख सेवक की सेवा रुचि से करनी। गुरबाणी के अर्थ सिख विद्वानों से पढ़ने। पांच ककारों की रेहत मर्यादा ढृढ़ करके रखना। पांच ककार है कड़ा कशेरा कंघा केश कृपान। शब्द गुरबाणी का अभ्यास करना। सत स्वरूप सतगुर का ध्यान करना। गुरु ग्रंथ साहिब जी को ही गुरु मानना। सभी कार्यों के शुरू में अरदास करनी। जन्म मृत्यु या विवाह समारोह में जपजी साहिब का पाठ करें, कड़ाह प्रसाद बनाएं, आनंद साहिब के श्लोक पढ़ें, अरदास करें, फिर पंच प्यारे हजूर ग्रंथी और संगत में प्रसाद बांटें। जब तक प्रसाद बांटते रहे तब तक संगत अडोल बैठी रहे। विवाह के बिना वैवाहिक जीवन शुरू नहीं करना। अपनी पत्नी के अलावा बाकी स्त्रियों को माँ बहन बेटी की तरह देखना। पराई स्त्री से अविवाहिक संबंध नहीं रखना। स्त्री का सम्मान करना और उसे दुत्कारना नहीं। संसार के झूठ, तंबाकू का त्याग करना। रेहत का पालन करने वाले और वाहे गुरु के नाम का ध्यान करने वाले सिखों की संगत करनी। काम करने में आलस भाव नहीं दिखाना। प्रतिदिन गुरबाणी कीर्तन सुने और करें। किसी भी व्यक्ति की निंदा चुगली या ईर्ष्या नहीं करनी। धन दौलत जात का घमंड नहीं करना। सब लोगों में आपसी भाईचारा होना चाहिए। अपनी सोच और विचार ऊंचे और साफ रखने। हमेशा शुभ कार्य करें, नेक कार्यों से परहेज ना करें। भगवान को बल बुद्धि और शक्ति का दाता मानना। जो व्यक्ति किसी को कसम या सौगंध से मनाने की कोशिश करे उस व्यक्ति पर विश्वास ना करें। स्वतंत्र रूप से शासन करें। राजनीति की पाई जरूर करें। दुश्मन के साथ सभी युद्ध नीतियों, साम दाम दंड भेद का उपयोग करना पर युद्ध धर्म से लड़ना। शस्त्र विद्या और घुड़सवारी का अभ्यास करें। सभी धर्मों के ग्रंथों का सम्मान करना और पढ़ना, लेकिन भरोसा गुरबाणी और अकाल पुरख पर रखना। गुरु के उपदेशों को धारणा और पालन करना। शाम को रहरास साहिब का पाठ करना और फिर खड़े होकर अरदास करनी। रात को सोने से पहले कीर्तन सोहिला का पाठ करना। पगड़ी हमेशा पहननी और सर ढक कर रखना। सिंह को उनके आधे नाम से नहीं बुलाना। सिखों का पूरा नाम हमेशा आदर से लेना। शराब का सेवन नहीं करना। बेटी का रिश्ता केश रहित व्यक्ति से नहीं करवाना। रिश्ता उस घर में करना जहां गुरु का सच्चा सिख हो, जहां वाहे गुरु की सीख हो, घर कर्ज में ना हो और लोग अच्छे और ज्ञानी हो। सभी शुभ कार्य गुरुबाणी के अनुसार करने। चुगली करके किसी का काम नहीं खराब करना। कटु कड़वा बोलकर किसी का दिल नहीं दुखाना। तीर्थ यात्रा गुरुघर, गुरुद्वारा की ही करनी। वचन देकर उसका पालन करना। परदेसी जरूरतमंद दुखी अपंग व्यक्ति की जितनी हो सके सेवा करनी। बेटी की कमाई को भीख समान मानना। दिखावे का सिख नहीं बनना। केशधारी सिख रहकर ही जीना और मरना। केश कभी नहीं कटवाने, उनका सम्मान करना। चोरी धोखा ठगी दंगा करने से बचना।
गुरु के सिखों का एतबार करना, झूठी गवाही नहीं देनी, किसी को भी धोखा नहीं देना, लंगर और कड़ाह प्रसाद को एक समान रूप से बांटना। वाहेगुरु जी का खालसा, वाहेगुरु जी की फतेह। अगर वीडियो पसंद आई तो लाइक करें और आगे शेयर करें ताकि सब तक गुरु जी का उपदेश पहुंच सके।